Good morning friends and welcome to StudyGram portal. मैं हूं श्याम और आज की इस वीडियो में हम लोग 13 जनवरी 2022 के जितने भी करंट अफेयर्स के क्वेश्चन बन सकते हैं उनको हम लोग देखेंगे। सबसे पहले वन लाइनर के रूप में देखेंगे और उसके बाद इन्हीं करंट अफेयर्स को हम लोग Quiz के फॉर्म में देखेंगे, जिससे कि हमारा रिवीजन हो जाए। तो आइए बिना देरी किए हुए हम लोग देखते हैं आज का पहला करंट अफेयर्स वन लाइनर। हाल ही में दक्षिण अफ्रीका के जिस खिलाड़ी ने खेल के सभी प्रारूपों से संन्यास लेने की घोषणा की है वह है क्रिस मॉरिस। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने भारत में अमेरिकी राजदूत पद के लिए एरिक गारसेटी को मनोनीत किया है। और भारत सरकार ने हाल ही में जीवन बीमा निगम एलआईसी में जितने प्रतिशत एफडीआई की अनुमति देने का निर्णय लिया है तो वह है 20%। हाल ही में जिस देश के मैरीलैंड अस्पताल में डॉक्टरों ने एक मरीज की जान बचाने में आखिरी प्रयास में एक सुअर के दिल का प्रत्यारोपण किया है वह देश है अमेरिका। और यूनेस्को ने भारतीय धरोहरों का विवरण हिंदी भाषा में छापने की सहमति दे दी है। और आईपीएल के टाइटल स्पॉन्सरशिप के लिए अगले दो वर्षों के लिए टाटा ने समझौता किया है। और टाटा ग्रुप ने वीवो को रिप्लेस किया है। और राष्ट्रीय युवा दिवस नेशनल यूथ डे जिस दिन मनाया जाता है वह है प्रतिवर्ष 12 जनवरी को। 12 जनवरी को स्वामी विवेकानंद का जन्म दिवस है। और इंग्लैंड के पूर्वी मिडलैंड में जुरासिक काल का 18 करोड़ साल पुराना समुद्री ड्रैगन का जीवाश्म इक्थियोसॉरस मिला हुआ है। और डीआरडीओ ने आईएनएस विशाखापत्तनम में ब्रह्मोस मिसाइल के उन्नत सी टू सी संस्करण का परीक्षण किया है। सी टू सी मतलब यहाँ पे समुद्र से समुद्र संस्करण का परीक्षण किया हुआ है। और डीआरडीओ ने man portable anti tank guided missile यानी एमपैट जीएम का परीक्षण किया है राफेल समुद्री लड़ाकू विमान ने। गोवा में आईएनएस हंस नौसैनिक सुविधा में परिचालन क्षमता का प्रदर्शन किया है। और राघवेंद्र तंवर भारतीय ऐतिहासिक अनुसंधान परिषद यानी ICHR Indian Council of Historical Research New Delhi में अध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं। Internet and Mobile Association of India IAMAI द्वारा इंडिया डिजिटल समिट 2022 का आयोजन किया गया है। और बकाया बदलने के बाद वोडाफोन आइडिया ने सरकार को 35.8% की हिस्सेदारी पेश की है। और वाणिज्य और उद्योग मंत्री पीयूष गोयल और दक्षिण कोरिया के व्यापार मंत्री येओ हान कू ने नई दिल्ली में मुलाकात की है। और अंतर्राष्ट्रीय करंट अफेयर्स में आईएमएफ यानी इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ने कैलिफोर्निया विश्वविद्यालय बार्कले के पियरे ओलिवर गरिचस को अगले मुख्य अर्थशास्त्री के रूप में नामित किया है और अभी गीता गोपीनाथ जी मुख्य अर्थशास्त्री हैं। कजाकिस्तान के अली खान इस्माइलोव नए प्रधानमंत्री बने हैं और कवि माया एंजेलो अमेरिकी सिक्के पर प्रदर्शित होने वाली पहली अश्वेत महिला बनी हैं। तो ये है आज के करंट अफेयर्स जो वन लाइनर के फॉर्म में, जो बहुत ही शॉर्ट में है और बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं। और इन्हीं करंट अफेयर्स को हम लोग देखेंगे Quiz के रूप में, जिससे हमारा रिवीजन भी हो जाए और थोड़ी डिटेल भी हमें पता चल जाए। तो यूनेस्को ने भारतीय धरोहर का विवरण निम्न में से किस भाषा में छापने की सहमति दे दी है? तो यह है हिंदी भाषा में। विश्व हिंदी दिवस पर संयुक्त राष्ट्र शैक्षणिक, वैज्ञानिक एवं सांस्कृतिक संगठन यूनेस्को ने अपनी वेबसाइट पर भारत के विश्व धरोहर स्थलों का हिंदी में विवरण जारी करने का निर्णय लिया है। और शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने यूनेस्को के इस निर्णय की सराहना की है। और विश्व हिंदी दिवस के मौके पर विदेश मंत्रालय की तरफ से एक कार्यक्रम आयोजित किया गया है और विदेश राज्य मंत्री मीनाक्षी लेखी ने कार्यक्रम की अध्यक्षता भी की है। आईपीएल के टाइटल स्पॉन्सरशिप के लिए अगले दो वर्ष के लिए निम्न में से किस कंपनी ने समझौता किया है? तो टाटा ग्रुप ने यह समझौता किया हुआ है। चाइनीज मोबाइल कंपनी वीवो को हटाकर टाटा ग्रुप आईपीएल का नया टाइटल स्पॉन्सरशिप बन गया है और यह दो साल के लिए करार किया गया है। अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस नेशनल यूथ डे, सॉरी राष्ट्रीय युवा दिवस नेशनल यूथ डे निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? तो यह प्रत्येक वर्ष 12 जनवरी को मनाया जाता है। भारतीय युवा दिवस को 12 जनवरी को मनाने की एक अहम वजह है कि स्वामी विवेकानंद जी का जन्म इसी दिन हुआ था और इस दिवस को मनाने का मुख्य उद्देश्य भारत के युवाओं के बीच स्वामी विवेकानंद के आदर्शों और विचारों के महत्व को फैलाना है। इंग्लैंड के पूर्वी मिडलैंड्स में जुरासिक काल के कितने करोड़ साल पुराना समुद्री ड्रैगन का जीवाश्म इक्थियोसॉरस मिला हुआ है? तो यह है 18 करोड़ साल पुराना। और इंग्लैंड के पूर्वी मिडलैंड में जुरासिक काल के ऐसे समुद्री ड्रैगन का जीवाश्म मिला है जो असल में 18 करोड़ साल पहले धरती पर मौजूद था और इस जीव का नाम इक्थियोसॉर है और पहली बार यह ब्रिटेन में इसका काफी हद तक सही सलामत जीवाश्म मिला हुआ है। यह जीवाश्म 33 फीट लंबा है और इसका वजन लगभग एक टन है। हाल ही में दक्षिण अफ्रीका के किस खिलाड़ी ने खेल के सभी प्रारूपों से संन्यास लेने की घोषणा की है? तो दक्षिण अफ्रीकी क्रिकेटर क्रिस मॉरिस ने, जो ऑलराउंडर रहे हैं, उन्होंने खेल के सभी प्रारूपों से संन्यास लेने की घोषणा कर दी है। और अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने किस देश में अमेरिकी राजदूत के लिए एरिक गारसेटी को मनोनीत किया? तो भारत के लिए इन्हें मनोनीत किया गया है। यह लॉस एंजलिस के मेयर रहे हैं और इनको भारत के राजदूत के लिए मनोनीत किया गया है और ये मौजूदा राजदूत केनेथ जस्टर का स्थान लेंगे।
भारत सरकार ने हाल ही में जीवन बीमा निगम यानी एलआईसी में कितने प्रतिशत एफडीआई यानी प्रत्यक्ष विदेशी निवेश की अनुमति देने का निर्णय किया है? तो यह है 20 प्रतिशत। भारत सरकार ने हाल ही में जीवन बीमा निगम में 20 प्रतिशत एफडीआई की अनुमति देने का निर्णय लिया है और यह निर्णय विदेशी मुद्रा प्रबंधन नियम यानी फेमा में संशोधन करके किया जाएगा। और वर्तमान में बीमा क्षेत्र में 74% एफडीआई की अनुमति है, लेकिन यह एलआईसी पे लागू नहीं होता क्योंकि एलआईसी का अपना खुद का कानून है। हाल ही में किस देश के मैरीलैंड अस्पताल में डॉक्टरों ने एक मरीज की जान बचाने में के आखिरी प्रयास में एक सुअर के दिल का प्रत्यारोपण किया है? तो यह देश है अमेरिका। अमेरिका में मैरीलैंड अस्पताल में डॉक्टरों ने एक मरीज की जान बचाने में सुअर के दिल का प्रत्यारोपण किया है। तो धन्यवाद दोस्तों, यह है आज का करंट अफेयर्स जो वन लाइनर और Quiz के फॉर्म में। इसका रिवीजन हम शाम को आठ बजे करेंगे। धन्यवाद। आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फ्रेंड्स, कैसा लगा आपको ये वीडियो? अगर वाकई में आपको वीडियो अच्छा लगा है तो शेयर अवश्य करें और अगर कोई कमी रह गई है या कोई डाउट हो तो कमेंट जरूर करें। वीडियो को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे कि मेरा मोटिवेशन बना रहे।